ये बुक्स है कुरेर करने के लिए और कुछ बुक्स जो है वो सनी मंगा रहा था तो उसके लिए मैंने कुछ बुक्स ले ली है आगरा के वेपार माले से में कुछ सामान लेकर आया था वो मैंने बता नहीं भूल गया सनी के जो बाल है वो जहर रहे है तो बोल रहा था कि जै कैसे हैं आप लोग पिछली वीडियो में आपको बताया था कि एक जॉइन बटन जो है यूटूब ने हमको दिया है जो कि एक लाग वाले सब्सक्राइबर वाले चैनल को मिलता है लेकिन हमारे पचास हजार भी नहीं हुए थे और हमको ओप्शन दे दिया गया है और अभी हम से हो सीख रहा है उस बटन के वारे में एक्शल में बटन कैसे काम करता है और हमारी प्लानिंग थी कि एक लाग सब्सक्राइबर पूरे होने के बाद इस जॉइन को बटन हम इस्तिमाल करेंगे बुद्दा इनिमेटेड सिरीज को कंप्लीट करने में जिनको यह बात नहीं पता उनको मैं बता दू कि हम एक एनिमेटेड सिरीज बना रहे थे जो बावा साब ने बुक लखी है बुद्दा एन हिस धम्मा उसके उपर उसके चार एपिसोड हम बना चुके हैं लेकिन पानेशियल प्रॉलम की वज़े से हमें उसे रोकना पड़ा था तो मैंने सोचा सब्सक्राइबर पूरे हो जाने के बाद इस से विच इंकम आएगी और हम इस एनिमेटेड स्रीज को पूरा कर पाएंगे और अभी हम सीख रहे हैं कि वटन कैसे काम करेगा तो अगर कुछ सजेशन है तो आप मझे प्लीज कमेंड बताइए और अभी हम जा रहे हैं सोजात अब धुद्वियार पहुंच गए है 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 कि यह सब्सक्राइब आज सुझाता वुद्वियार हम से मिलने आया नीरज जी जो है वह एक पेपर चला रहे हैं आज से साथ तक पेपर केस जैसे है एक यूटूब चैनल भी स्टार्ट करना जाते हैं और उसी के लिए थोड़ा सा वह पूछने के लिए आये थे तो यह पेपर किस तरह का पेपर ही होता है कब से चल रहा है इसका रेजिटेशन 2012 से है काफी समय से 2012 से है मैं जंता से जोड़ी समस्या अपन उठा रहे हैं जैसे कि कई छेत्रों में आप देखते हैं कई गंदगी वगरा भी पड़ी हुई है चाप सफाई भी नहीं होती है तो ऐसी जन समस्या जो है जो लोग जिन से परिशान हो रहे हैं मुक्ता अपना अब बिंदु है कहीं पर पानी भी नहीं आ रहा है जल की समस्या ही बहुत हो रही तो इस प्रकार की समस्य जंता के बीच में हम जाके उठा रहे हैं और सरकार इ देता हूं आपको C73 निव साकेद नगर तांसेन रोड मुबाइल नमबर है 7509358333 और यह हैं यह हमें कमेंट करते रहते हैं आकाश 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 एपी कोली नाम से आईडी से कमेंट करते रहते हैं अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें यह बताया था कि बुद्ध हम से शादी कैसे होती है जिनकी शादी थी उनके पिता जी आए हुए हमारे से यहां सुझाता उद्वार मिलने के लिए तो कुछ एक बाते और रहे गए इंती जो वह बताना चाहते हैं कि आउसों मौरत के विवा करते हैं तो बहुत साजी यह सस्ती हो जाती है तो आपको क्या-क्या ऐसा लगा कि बहुत यह सस्ती होई कि नहीं होई इसमें यह लगा कि जो अलवाईगर है उसमें हमको करीब 50 जार रुपई का बचत हो गई के अलावा जो बाहन विवस्था थी उनको भी किराय पे लहने में तो 2 जार रुपई में परड़े के साफ़ गाड़ी हमको मिले गई अगर इसको सीजन में करते तो वह चार जार रुपई में मिलती इस तरह ऐसे कर भी एक लाख रुपई की बचत हो गई तो यह लड़की थी तो क्या कुछ दहेज वएज का कोई सिस्टम था क्या वहाँ पर इसमें दहेज का कोई सिस्टम नहीं था क्योंकि लड़के पक्षवालों ने स्वेम यह कहा था कि साधी जो यह थे बिना लेंदेने की योगी बाबा साब और गोतम बुद्ध की तस्वीर बेंट की गई थी बिदाई में और यह बरात का जो स्वागत किया गया था वो फूलों से किया गया था गुल दस्टे से तो मतलब जैसे जब बरात जाती है वापिस तो आप यह कहरें कि आपने बाबा साव और बुद्ध के तसवीरें तसारे बरातियों को दिये थे और अन्य कोई सामगरी या बस्तु या पैसे नहीं दिये गए तो बुद्धियार जो है जादा तर मुफ्त सिक्षा के केंद्र बने हुए है और इस बुद्धियार में भी जो है मुफ्त सिक्षा दी जाती है और अभी जो सिक्षा दे रहे थे उनका एक स्कूल भी है और वो इंग्लिश के टीचर है और साइन्स पढ़ाते है बच्चों को तो यहां भी उनने डिसाइड किया है सुझाता वुद्धियार पर जिस तरह से मैंने लोग को बुलाया था तो उनमें यह सर भी आये थे और उन्होंने आज से ही डिसाइड किया है कि वो यहां पर आगे बच्चों को फ्री में इंग्लिश पढ़ाएंगे तो इससे चौर क्या होगा आज सोवे से लाइट नहीं थी जब सभी लाइट आईए और बड़ी मुश्किल से मैंने सारे प्रिंट आउट निकालें अड्रस के और लगा दिये हैं और मैं जा रहा हूं कुरियर कराने अभी देखिए बज़ रहे हैं लगबग और आज है मंडे और मैं कुरियर करके लोट कर आपसे बात करता हूं जिसने जो जो बोला था वो किताब उनको कुरियर कर दी है पूरे दस लोगों को तो आपको जैसी एक किताब मिलें उसके साथ सेलफी जरूल भेजना ताकि मैं कन्फर्म हो जाओं कि जिनको मैंने किताब भेजी हैं उनको वो किताब मिल गई है दो ती इंटरस्टिंग खबरे भी आई है जो मैं आपको बताता हूं पहली कवर है नवादा बिहार से वहाँ पर एक परियोजना चलती है मुख्य मंत्री परिब्रवन योजना उसके अंतरगत साथ सरकारी स्कूल के बच्चों को बोध गया खुमाने के लिए लिए गया और उनको बताया गया कि बुद्ध किस तरह से इस देश की धरूर है और यह बहुत गजब की बात है कि सरकारी स्कूल वाले भी ऐसा काम करते हैं क्योंकि वहाँ के बहुत से बच्चे जो होते बहुत गरीब होते हैं और वो कभी भी इन चीजों पर पैसा खाश नहीं करेंगे उनको बुद्ध गया ले जाया गया और वहाँ पर बुद्ध के बारे पताया गया तो बहुत अच्छी बात है बिहार के सीएम जो है नितीश कुमार है और इससे पहले ही मैंने आपको बताया था उन्हें खोड़ा कटोरा चील पर एक बुद्ध की प्रतीवा बनवारे सतर फिटूची कुछ ऐसा लग रहा है कि नितीश कुमार जो है बुद्ध की तरफ बढ़ रहे है अब क्या कारण है अभी मुझे पता नहीं है अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट में जो बताईएगा दूसरी ख़बर आ रही है खुशी नगर से वहाँ पे अंतरास्टिय परेटक सीजन चालू होने वाला है खुशी नगर वही जगाए जहां बुद्ध का महा परिनिर्वान हुआ था और यह एक ऐसी जगाए यहां से पूरे वर्ल्ड से लोग आते घुमने के लिए हो सकता है आपको पता नहीं हो इस बेसे मैं बता रहा हूँ वहाँ के जॉइन मजिस्टेड अभिशेक पांडे है और उनकी देखरेक में नगर पालिका इस पे जुट गई है काम करने वहाँ हर चीज की साफ सफाई हो रही है घास वास कार्ट के सुन्दर बनाया जा रहा है तोगी सबसे ज़्यादा जो इंकम होती है वो अंतरास की परेटक से होती है जो नेक्स बात आने वाला उसको सुनिएगा उससे आपको समझ आ जाएगा कैसा क्यों होता है यह खवर सुनकर है न मैं बहुत खुश हो गया था इतना ज़्यादा खुश हो गया था कि मैंने लगवक प्रोग्राम मना लिया था यहाँ जो टाइटल है न वो है रेलवे कराएगी बुद्ध से रूबारू रेलवे हमें बुद्ध स्थलों में घुमाने ले जाएगी एक खास तरह की ट्रेन तयार हो रही है जो 24 नवंबर से दिल्ली से चलेगी और सारे बुद्ध स्थलों पर जैसे और वारा नसी नालंदा लूमनी खुशी नगर होते हुए वापस दिल्ली आएगी और ये ट्रेन जो अभी बन रही है मतलब इसमें खास तोर पर बुद्धिजम के थीम पर डिजाइन होगा ट्रेन के अंदर भी और काफी अट्रेक्टिव होगा और जो परटेक इससे बहुत सलो तक जाएंगे उनके सामानों के खास सुरक्षा के लिए इसमें डिजिटल लॉकर लगा होगा डाइनिंग रूम होंगे होटल की तरह है कि आप वहां बैटके खाना खा सकते हैं सोने के लिए कमरे होंगे इस ट्रेन में और ये ट्रेन एक एक जगर सारे सलो पर रुकेगी और 24 तारिक सेसकी शुरुआत होगी और 25 तारिक संडे को ये पहुँचेगी बोध गया वहां एक दिन रुकेगी उसके बाद ये राजगीर और नालंदा पहुचेगी रात फिरवारा नसी सारनात पहुचेगी उसके बाद ये लूमरी खुशी नगर ये सब जगर रुकते हुए जाएगी जो किराया है वो 1155 डॉलर है लगभग 85,000 रुपीस सेकंड एसी का जो किराया है वो 945 डॉलर का है 945 डॉलर का जो लगभग आपको भारत में पढ़ेगा 69,000 रुपीस का आट दिन का सफर 60,000 रुपे में और वर्ल्ड की सबसे बड़ी मुर्ती बुद्ध की चाइना की स्प्रिंग टैंपल मैं वहाँ पर घुमके आजाएगा इतने रुपे में तो इसलिए मैं उसी टाइमस को कैंसल कर दिया कि वहाँ नहीं जाना मुझे मैं खुद चले जाएगा ट्रें से बुक्स के लिए बहुत सारे लोग फोन, मैसेज, कॉल, कमेंट, सब कुछ कर रहे हैं तो मैंने एक चीज़ डिसाइट किये कि इस वीडियो में जिसको सबसे ज़यादा लाइक मिलेंगे जिस भी कमेंट को सबसे ज़यादा लाइक मिलेंगे मैं वो एक book उसको भेज़ूँगा तो आप comment करिये और अपने दोस्तों से बोलिए कि आपके comment को like किया रहे और जिसके भी सबसे ज़्यादा like होंगे 10, 20, 50, 100, मैं book उसको भेज़ूँगा एक book जरूर भेज़ूँगा हर वीडियो पर ऐसा मैंने सोचा है और ये decide करोगे आप लोग कि books किसको जाए और आखरी में आप लोग ने आखरी में कितनी वर बोलूँगा यार मैं पिछले 10 दिन से हमारे चैनल पर subscriber growth बहुत ही ज़्यादा speed से बढ़ रहा है और इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और इसी तरह से चलता रहा तो मुझे लगता है कि 2019 का जो मेरा प्लान था एक लाग subscriber का और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो मुझे 1000 likes चाहिए मैंने अपना target फिर से बढ़ा दिया है जिस तरह से आपका response मिल रहा है मुझे लगता है आप 1000 likes मुझे देंगे और 1000 likes अगर आप देंगे तो मैं और भी motivate होगा इसी तरह की और भी वीडियो बनाने के लिए और अपना काम और भी भैतर करने के लिए Thank you